जी, बिस्मिल्लारमान रही, क्वेज़ का हम्वारा लيक्च्चर है, लेक्चर नमबर? 6 ठीक है? हमने लास्ट लेक्चर में स्टार्ट किया था ऑफरेंट, एकसेप्टन्स स्टार्ट किया था हां फॉस्ट एसेंशल इलिमेंट आप हा Contract हमने start किया था और उसका नाम क्या था Offer and Acceptance ठीक है Offer and acceptance में हमने offer को define किया जो कोन define कर देगा Offer को define कर देगा Offer and acceptance Offer की definition कोन सुना देगा चलो शाबश कोन सा बच्चा याद करके आया है जी वलीद Word to word Word to word, no Swati One person signifies to another person He didn't need to do or not to do something जबर्दस जी मौान सहाब सुना With a view Obtaining the asinta Such other person अगर ये definition लिकोगे तो पूरे नमबर जैसे वलीद ने लिका तो एकाद नमबर कटेगा ठीक है Definition same to same याद करने ये essentials कितने पड़े offer की नहीं जो नीचे ये तो definition किते है ना जो नीचे रूल्स रिकार्डिंग, essentials कितने थे? चार, कौन कौन? चार नहीं थे पांच थे, कौन कौन से? To himself, number two Communication of an offer, third Offer may be conditional Certain and definite Or invitation to an offer is not an offer ठीक हो गया? जी आज हम पढ़ेंगे Types of offers अँ? अई types है ना? Types of an offer Offer के Types There are two types of an offer कितने types है? दो कौन कौन से? Specific offer कौन सा offer? और दूसरा? General offer जी, specific offer किसे करते हैं? Specific offer उस offer को करते हैं जो के? Specific person को दिया जाए या फिर class of persons को दिया जाए Class का मतलब क्या है? Group of persons जीसे के इस class में चसीब ना में हसीब को कहूँ हसीब ये मारकर मैं आपको सेल करना चाहता हूँ बाई नेम अब इतने सारे बच्चे बेट हैं लेकिन मैंने specific ली ये offer किसको दे दिया? हसीब को तो ये कौन सा offer है? Specific या class आप persons में कहूँ के rise के business law के students के ले ये offer है तो ये कौन सी offer होगी? Specific offer जिसमें कोई group of persons या किसी person को specific ली offer दिया जाए उसको हम कौन सा offer कहते है? Specific general offer जो public को दिया जाए जिसमें कोई किसी बनने के लिए वो offer कोई भी accept कर सकता हो उसको हम कहते है general offer उसको हम कौन सा offer कहते है? General offer जिसमें कोई specific person या limit ना हो कोई भी बनना वो offer सारे लोगों के लिए जैसे के मिट्रो बस सिस्टम दे के क्या मिट्रो जो ओफर कर रहा है implied ओफर क्या है किसी specific class of persons को है यह किसको है general offer कौन सा offer है general कोई भी बन्दा 30 रुपे का या जितना भी टिकट है वो परचेस कर ले offer क्या कर सकता है acceptor कर सकता ओके असा concept ना जी इसके बाद है lips of in offer अगला टॉपिक क्या है lips of in lips का क्या मतलब है पहले यह समझे lips का मतलब है comes to in offer खत्म हो गया lips का मतलब है expire offer भी आ offer खत्म हो गया क्या यह possible यह possible जी बिल्कुल possible है लेकिन इसके लिए concept याद रखिएगा once an offer is accepted it cannot be lips तो offer lips हो सकता है खत्म हो सकता है कब only before acceptance अगर offer दिया और दूसरे पार्टी की तरफ से acceptance आया तो जब एक पार्टी की तरफ से offer हो दूसरे पार्टी की तरफ से acceptance हो तो यह क्या बन जाता है यह promise फिर offer खत्म आपर नहीं हो सकता है उफर कब खत्म हो सकता है सिर्फ और शिर्फ कब बहुत इंपौर्टन कोंसेट ए सिर्फ और सिर्फ कब आईकेप इस concept के base पे scenario based question टेस्ट करता है में pass papers में आपको दिखा लिए offer कब lips होगा जिरफ और जिरफ कब जब तक ये accept अगर offer एक बार accept हो गया ये फिर लेपस नहीं हो सकता ठीक है तो ये different methods है मोर्स है जिस से offer क्या होगा lips होगा सबसे पहले इस में है revocation के एन offer may be left through revocation revocation कहते हैं वापस लेना क्या करना वापस लेना मैं हसीब को कहूँ हसीब ये मारकर मैं आपको 100 रुपे का सेल करना चाहता हूँ क्या कहूँ हसीब ये मारकर मैं आपको 100 रुपे का सेल करना चाहता हूँ ठीके और हसीब कहें अच्छा मैं बताता हूँ अभी हसीब ने बताया नहीं गंटे बाद में कहूँ हसीब वो मारकर अब मैं आपको सेल नहीं करना क्या ये मैं कर सकता हूँ ये मैंने अपना ओफर क्या कर दिया वापस ले लिया रिवोक कर लिया क्या कर लिया रिवोक इसको क्या कहते हैं रिवोकेशिंग के आफरर अपना आफर खुद की हतम कर दे बिफोर एक्सेप्टन्स तो हम कहते हैं के आफर क्या हो गया लेप्स हो गया मितट कुन सा था रिवोकेशिंग ये मितट जे ये मोड जे मितट कुन सा था रिवोकेशिंग क्या है रिजेक्शिन चोड़े ताड़ बतारे लेप साथ हमने कल पढ़ा था लास्ट लेक्चर में के ओफरर अपने ओफर के साथ कंडिशन लगा सकता है मैं खाईब को काओ मैं आपको अपनी गाड़ी सेल करना चाहता हूँ दसलाग उपे का मुझे दो दिनों तक बताए दो दिनों में नहीं बताया तीसरे दिन अब अटोमेटिक लिए ओफर क्या हो जायगा मैं कहता हूँ यह मारकर सेर करना चाहता हूँ शाम पांच बजे तक मुझे बताए ना बताया मुझे नहीं बताना दुबारा याद दिनाने की जरूर नहीं कि ओफर खतम होगी अटुमेटिकली पांच बजे मेरी ओफर क्या होगी खतम हो जाएगी लेप्स हो जाएगी किस वज़ा से रीजन क्या था लेप्स आप टाइम लेप्स आप टाइम टाइम की क्या लगाई थी ओफर ने भाई क्या लगाई थी अगर उस टाइम के अंदर अंदर एक्सेप्ट नहीं किया उस टाइम के expire री पे offer अटोमेटिक लिए क्या हो जाएगा expire हो जाएगा खतम हो जाएगा ओके जी निम्बर तर्ड डेट आर हिंसे लिठे जी फॉर एक्जंपल offer ने क्या दिया भाई क्या दिया offer किस को किसको ओफरी को आन 1st September 2023 और ओफरी ने acceptance दी आन 5 September 2023 लेकिन ओफरर डाइट आर पागल हो गया कब 23 ओफर कब दी 1st को acceptance कब आई पांच को वो कब पागल याब मर गया था कि इन को क्या acceptance तो ओफरी देगा ना वो तो नहीं देगा भई उसने तो ओफर दी तो ये तो ये दे रहा है ना acceptance ओफरर तो नहीं देता ना ओफरर तो क्या देता है ओफर देता है acceptance कोन देगा ओफरी, ओक्य हो गया मैं इकले रहे के नहीं इकले अब लोकेता है जनाब जब ये acceptance दे रहाता उस टाइम पे वो जिन्दा था के मर गया तो क्या ये valid acceptance होगी लोकेता है होगी क्या होगी होगी, अब क्या है दो situation क्या है ये बुक में ये बात नहीं लिखी होगी, concept समदिएगा दो situation है या तो ओफरी को, for example, मैं कहता हूँ इसका नाम है Mr. Z या तो Mr. Z को knowledge हो, किसका हाँ उसके मरने का या पिर पागल होने का तो पिर तो लोकेता है, this is not a valid acceptance क्यों valid acceptance नहीं है क्योंके जैसे उसको पता चला ना, at the time of acceptance मैं किसकी बात कर रहा हूँ भाई मैं किसकी बात कर रहा हूँ किस टाइम पे, जब ओफरी क्या दे रहा था, acceptance अगर उसको पता हो और acceptance उसके बाद भी दे रहा है, ये ज्याद्ती कर रहा है लोगता है, this is not a valid acceptance because, जैसे इसको पता चला तो आफर क्या हो गया लेप्स ठीक हो गया अगर acceptance से पहले पहले इसको पता चला, तो आफर आटोमेटिक लिए क्या हो गया, लेप्स ये रूल किसने लगा है भाई ये किसने बता है दूसरा लोगता है लिडित का या पिर पागल होने का लोगता है इस केसमे ये क्या होगा अब आप की रहता है जनाफ सर, आफरर तो मर गया लोगता है जोगता है मर गया हो कोई बात नहीं, जब लोग मर जाते हैं तो उसकी जमीन क्या बेतिर्माल में चलिजाथी वरसा में तक्सीम होती है ना वरसा को क्या कहते है कहते है ये contract अब binding होगा किन के उपर बाई कि लीगल representatives के उपर जब valid acceptance होगा तो क्या बन जाएगा valid contract बन जाएगा ना कह रहा है ये contract किन के उपर binding होगा and the legal representative आप दो diseased individual diseased individual जो मर चुका समझ में आरी बात ये बात book में नहीं लिखी हुई concept समझ ले आई केप ने एक question पूछा हुआ है कि जनाब offer तब लेप्स होगा तब लेप्स होगा जब acceptance से पहले offer को उसके मरने का या पागल होने का पता हो अगर उसको पता नहीं है और उसने ये acceptance दे दी तो लोग कहता है this will be available acceptance जब offer हो acceptance हो तो क्या बन जाता है agreement और अगर वो agreement क्या हो enforceable by तो क्या बन जाता है contract तो एक contract किस की उफर binding होगा एक contract तब कौन पूरा करेगा जो मर गया है उसका वारिस लीगल रेप्रेजेंटेटिब्स ओके बच्चों क्ले रहे ये बात बेंगे क्या है कर लिया नंबर पूर नॉन फुल्फिल्मेंट आप कंडिशन ये तो हमने वेसे टाइम के साथ पढ़ लिया ना अगर ओफरर अपने ओफर के साथ कोई कंडिशन लगा दे कंडिशन के लिए दो बाते जरूरी है पॉसिबल टू परफॉर्म हो और लॉफर और ओफरी वो कंडिशन फुल्फिल ना करें तो ओफर अटोमेटिकली क्या हो जाएगा लेबस हो जाएगा जैसे ओदर टाइम का कंडिशन था कि शाम तक मुझे बता दे ना बताए तो ओफरी ने कंडिशन फुल्फिल नहीं की तो ओफर क्या हो जाएगा आटोमेटिकली खतम हो जाएगा समझ मारी बात राइज किसी स्टूडन को कहे कि अगर आप ने इस अटेम्ट में तीन पेपर पास कर दिये तो हम आपको टी ए शिप पर रख देंगे कॉंट्रेक्ट मतलब आपको सेल्री देंगे कॉंट्रेक्ट करेंगे आपके साथ यह क्या लगा दी राइज बहुए कि उस्टूडन पर क्या लगा दी कंडिशन कितने क्या कंडिशन क्या है तीन पेपर पास करने और वह बच्चा पास ना करे तो राइस की ओफर to requirement, जी, ओफर जो है, वो अपने ओफर के साथ कोई condition लगा दे, acceptance, mode of acceptance की condition लगा दे, क्या लगा दे, Mr. A, ओफर दे किसको, I किसको, Mr. B, को और साथ में condition लगा दे, condition क्या लगा दे, के acceptance, must be given, true letter, ये क्या लगा दे, मोड बता दिया, क्या बता दिया, mode किस चीज़ का acceptance का कि अगर आमने acceptance दे नहीं है ना तो मुझे किस में बता दे लेटर के तू बता दे मिस्टर बी ने क्या बेश दिया मैं क्या कर दिया क्या valid acceptance है नहीं लेकिन याद रिखिये लोग क्या कहते हैं लोग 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 कहते हैं लो अगर इमेल इसको मिली और इसने पड़ी और इसने इंटिमेशन नहीं दी तो पिर ये क्या होगी वैलिड एक्सिप्टन्स होगी लौ कहता है उसको बता दो एक बार बताओगे एक बार कितनी बार एक बार कि जनाम मैंने तो कंडिशन लगाया हुआ ताकि लेटर के त्रू द के त्रू ना करें तो आपकी ओफर अटोमेटिक लिए क्या हो जाएगी लेट्स हो जाएगी अगला नंबर सेक्स सब्सीक्विंट इल्लिगिलिटी आर डिस्ट्रक्शन डिस्ट्रक्शन का तुम्हें ने एक्जम्पल दिया था याद है कि नहीं वो गोड़े का याद है हा वही है ना लेकिन उसमें कौंटरेक्शन नहीं है मिस्टर एक्स ने ओफर किया किसको मिस्टर वाई को कि जनाम में आपको अपना गोड़ा या गर какая दियर्व हाउस या हॉरस गर था तो जलजले में गर गया सहलाब में गर बारिश में गर गया जो भी था गोड़ा था तो मर चुका भी acceptance नहीं है before acceptance अगर subject matter मर जाए अगर जिन्दा हो अगर जिन्दा ना हो तो destroy हो जाए तो offer automatically उसके destruction कब किस से पहले भाई किस से पहले अगर क्या हो जाए died या पिर destroy तो offer automatically क्या हो जाएगी lips अब वाई कहें ठीके मुझे गोड़ा दे दे क्या गोड़ा जिन्दा था इन्नीगिलिटी भी बताता हूँ ठीक है अगर accept कर ले और उसके बाद मर जाएए अभी perform ना हुआ पिर ये wide contract हो जाएगा पिर contract बन गया था पिर ये contract बन गया था लेकिन enforceable नहीं हो सकता तो पिर contract के साथ हम wide लगा दे और अगर before acceptance मर गया तो पिर contract बना ही नहीं आफर क्या हो जाएगा लेक्स बच उख ले रहे जी दूसरा example सुन ले दूसरा किसका कह रहे इन लेगिलिटी का इसके साथ ही इदर समझे इन लेगिलिटी का Mr. A ने Mr. B के साथ ओफर किया क्या किया ओफर ये ओफर कप किया फॉर एक्जमपल किया 1st October 2023 ओफर में क्या था I want to sell राइस टू यू 8 रूपीज 100 पर केज चीक हो गया ये ओफर कप किया 1st October को Before Acceptance by B गर्मिन ने प्राइवेट बिजनिस आपराइस पे क्या लगा दिए बेन लगा कि कोई भी बन्दा प्राइवेट बिजनिस आप राइस का नहीं कर साथ मुझे बताए क्या ये अब ये काम करेंगे तो ये लीगल होगा क्या होगा इलीगल तो ये क्या हो गया ओफर क्या हो गया Because आप सबसीक्वेंट इली बाद में सबसीक्वेंट किसे कहते है बाद में सबसीक्वेंट जब ओफर कर ला ता उस टाइम लीगल ता उस टाइम गर्मिन की तरफ से कुई पापन दी नहीं जब उसने ओफर किया अगले दिन गर्मिन ने बेन लगा दी अभी बी ने एकसेप्ट नहीं किया था बी ने एकसेप्ट नहीं किया था तो ये क्या हो गया सबसीक्वेंट इलीगलिटी सबसीक्वेंट इलीगलिटी की वज़ा से भी ओफर क्या हो जाता है अगर अभी एकसेप्टन्स ना आई हो तो और अगर acceptance आई हो, contract तो फिर wide contract बन जाएगा, क्या बन जाएगा, जी, अगर executory contract हो, एक बंदे नहीं तो अपना जो काम का सब्सक्राइब, हम फिर वो नहीं, वो नहीं, वो वो, अब आप कहें कि मैं पैसे वापिस नहीं करूंगा, तो मैं क्यों करूंगा, मैं क्यों करूंग कि मैं क्यों नहीं दूगा, लो कहता है, यह देगा वापस, मेरे कहने या ना कहने से कुई फरक नहीं परता, लो क्या कहता है, हमने वो पढ़ना है, लो क्या कहते हैं, हमने वो नहीं परता, ओके, जी, अगला, यह केतने हो गए, ऐचे हो गए ना, नमबर सेवन, rejection, यह रह गया आता ना, जी, rejection दो तरह का होता है, या तो यह express होगा, कौन सा होगा, या पिर यह imply लोगा, express जानते हो, through words of mouth, specific ही नहीं, express में आता है, non-acceptance, या यह जो है ना, इसका असल में नाम है, इसको non-acceptance कर ले, क्या कर ले, non-acceptance दो तरह से होता है, express और, implied, express को हम कहते है, rejection, आपने किसी को offer किया, और उसने specific के लिए reject किया, मैं हसीब को कहूँ, हसीब यह मार कर आपको सहिर करना चाहता हूँ, हसीब कहें, मैंने नहीं ले, यह क्या है, non-acceptance है, किस के तरू, express, express, non-acceptance को क्या कहते है, rejection बोलते है, क्या बोलते है, एक होता है, implied, implied non-acceptance, implied non-acceptance को कहते हैं, हम counter offer, क्या कहते हैं, counter offer, Mr. A. ने offer किया, B. को, क्या मैं आपको अपनी बाइक सेल करना चाहता हूँ, for rupees 50 ता हूँ, B. ने कहा, दे दे, लेकिन मैं लूँगा यह, कितने कहा, offer कितने कहा किया, क्या वही offer accept कर रहे हैं, क्या कर दिया, change, इसको क्या कहते हैं, counter offer के साथ original offer क्या हो जाते हैं, यह वारी offer क्या हो गए, भाई क्या हो गए, लेप्स, अब इस offer के point आपकी उसे B क्या बन गया, offer, और A क्या बन गया, offer, अब A, offer की मर्जी होती है के नहीं, होती है ना, वो चाहे तो ले ले, चाहे तो ना ले, B ने कितनी offer की, कि अपने बाई के against कितने ले ले, 49, B, A ने का नहीं, मैंने 49 का, नहीं ले, इदर सुनें, इदर, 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 बी, अगले second में कहते है चलो ये लो 50, A के हैं, आप मेने 50 का भी नहीं, B के हैं, मैं तुमाने against कोट में जाओंगा, offer भी मैंने accept कर ली, अब आप पीछे हट रहें, जी, वो offer क्या हो गई थी, लेप्स हो गई थी, कब, बाई कब और जब ओफर एक बार खतम हो जाए वो रिन्यू तब होगा जब ओफर खुद उसको रिन्यू करेगा वो खुद से रिन्यू नहीं हो तो काउंटर ओफर के साथ भी इसको कंडिशनल एकसिप्टन्स भी कहते हैं इन्शालला कल एकसिप्टन्स में पढ़ेंगे इसको क्या कहते हैं काउंटर ओफर को क्या कहते हैं कंडिशनल एकसिप्टन्स के साथ ओफर क्या हो जाता है भाई ओफर क्या हो जाता है ओफर को कंडिशनल हो सकती है लेकिन acceptance कभी भी never conditional नहीं हो सकते ओके यह पढ़े reading करे, यहां तक कोई question हो, मुझसे पूछे कल इंशालला acceptance पढ़ेंगे और परसो आपका यह chapter complete हो जाएगा फिर आपके बाकी साथ ही जो है ना